रियो ओलम्पिक में मंगलवार कुए खेलो में बैडमिंटन में भारती खिलारी पीवी सिंदू ने दुनिया की नमबर दो खिलारी चीन की वांग यान को हराकर सेमी फानल में जगे बना ली है तो वहीं कुष्टी के पहले दौर में तुर्की के इलदेम सेंग के हाथों से बारती पहलवान हरदीप सिंग को मिली हार ने ग्रीको और रोमन में भारत की चुनावती समाप्त कर दी है गोल्फ के महिला एकल पर तियोगता में भारत के अधिती अशोक आज शाम चार बजे अपनी बेतरी इन फार्म के साथ उतरेंगी बैडमिंडन के एकल्स परदा के इस क्वाटर फाइनल में आज शाम पाँच बजे श्रीकांत किदामभी का सामना चीन के लिन डैंसे होगा महिला गुष्टी की बात करें तो कुष्टी फ्रीस्टाइल 58 क्लो कुष्टी का मुकाबला आज शाम 6 बचकर 30 मिनट पर होगा महिलाओं की 800 मिटर दौर के राउंड एक का मुकाबला शाम 7 बचकर 26 मिनट पर होगा जिसमें भारत की शीर्ष महिला एथलीट टिन्टू लुका चुनोती देगी 800 मिटर दौर में राश्टी रिकॉर्ड धारक और पीटी उशा की शिश्या टिन्टू लुका से भारत को पदक की उम्मीद है